जेनो, दिमाग हिला देने वाले पहेलियों का उस्ताद, प्राचीन ग्रीस, फिलोसफर और विचारकों का जमाना, यह वह समय था जब विचारों की गहराई को मापा जाता था। एक आदमी, जीनो ओफ एलिया, सबसे अलग थे। उनकी सोच और दिष्टिकों ने उन्हें भीड से अलग कर दिया। उन्हें पहेलियों से प्यार था। पहेलियां जो साधारन नहीं थी, बलकि गहन और जटिल थी। कोई भी पहेली नहीं, जरा सोचो। ये पहेलियां हमारे दिमाग को चुनौती देती थी। जीनो की पहेलियां दिमाग को हिला देती थी। वे हमारे सोचने के तरीके को बदल देती थी। जो तुम जानते थे, उस पर ही सवाल उठा देती थी। वे हमें हमारे विश्वासों पर पुनर विचार करने पर मजबूर करती थी। ये आ जो तर्क को चुनोती देते थे जेनों के विरोधा भास मशहूर हो गए वे तर्क और वास्तविक्ता के बीच की खाई को उजागर करते थे सदियों तक लोगों को उलजाते रहे वे विचारकों और दार्शनिकों के बीच चर्चा का विशय बने रहे आज भी वो हमें सोचने पर मजबूर करते हैं उनकी पहेलियां आज भी उतनी ही प्रासंगिक हैं क्यों? क्योंकि वो हमारे आसपास के संसार और तर्क के बीच के अजीब रिष्टे को दिखाते हैं वे हमें सोचने पर मजबूर करते हैं लेकिन जीनों हमें परेशान नहीं करना चाहते थे, उनका उद्देश्य हमें सोचने के लिए प्रेरित करना था, वो हमें सोचने पर मजबूर करना चाहते थे, वे चाहते थे कि हम अपने विचारों की गहराई में जाएं, वो हमारे सोच में गलतियों को दिखाने के लिए व उनकी समझ की सीमाओं का सामना करने के लिए मजबूर किया वे हमें हमारी सोच की गहराई में ले जाते थे जेनों की सबसे मशहूर पहली में से एक है डाइकोटोमी पेरडॉक्स ये एक आसान सी आइडिया है लेकिन इसके बहुत बड़े माइने हैं कल्पना करो कि आप एक कमरे के एक तरफ से दूसरी तरफ चल कर जाना चाहते हैं आसान लगता है है न इतनी जल्दी नहीं जीनों कहते हैं पूरे कमरे को पार करने से पहले आपको आधे रास्ते तक तो पहुंचना होगा अब तक तो ठीक है लेकिन रुको और भी बहुत कुछ है आधे रास्ते तक पहुँचने से पहले आपको चौथाई रास्ते तक पहुँचना होगा और उससे पहले आठवा हिस्सा और ऐसे ही ये सिलसिला चलता रहेगा समस्या समझाई आप दूरी को लगातार छोटे छोटे टुकडों में बांट रहे हैं ये एक अंतहीन चक्र की तरह है चलो एक रेस की कलपना करते हैं एक धावक फिनिश लाइन तक पहुँचने की कोशिश कर रहा है लेकिन हर बार जब वो पास पहुँचते हैं उन्हें पहले बची हुई दूरी का आधा हिस्सा तय करना होता है तो वो आधी दूरी दोडते हैं फिर उस दूरी का आधा फिर उस दूरी का आधा और ये ऐसे ही चलता रहता है धावक फिनिश लाइन के करीब और करीब पहुँचता रहता है लेकिन ऐसा लगता है कि वो कभी भी वहां पहुँच ही नहीं पाता यही डाइकॉटमी पैरेडॉक्स का मूल है ऐसा लगता है कि किसी भी यात्रा को पूरा करना असंभव है क्योंकि इसे हमेशा छोटे-छोटे चरणों में विभाजित किया जा रहा है तो इसमें इतनी बड़ी बात क्या है यह सवाल हमें सोचने पर मजबूर करता है यह विरोधा भास क्यों माइने रखता है यह हमारे सोचने के तरीके को चुनौती देता है खैर यह गतिकी हमारी बुनियादी समझ को चुनौती देता है यह हमें सोचने पर मजबूर करता है कि हम वास्तव में कैसे चलते हैं अगर हम वास्तव में कभी भी यात्रा पूरी नहीं कर सकते हैं तो हम आगे कैसे बराइगेकों के ए उम्मा बेड़ी एबगगे आप करार सकते हैं यह सवाल हमें परेशान करता है ये विरोधा भास हमें अनन्त के बारे में भी सोचने पर मजबूर करता है अनन्त की अवधारणा हमारे लिए हमेशा रहस्यमय रही है ऐसा लगता है कि हम अपने लक्ष तक पहुँचने के लिए अनन्त चरणों से जूज रहे हैं यह विचार हमें ठका देता है लेकिन क्या हम वास्तव में वास्तविक दुनिया में अनन्त का अनुभव कर सकते हैं यह एक बड़ा सवाल है यह कुछ कठिन प्रश्न है जिन्होंने सदियों से दार्शनिकों और गणितज्यों को उलज़ा कर रखा है इन सवालों के जवाब खोजना आसान नहीं है के लिए मजबूर करता है यह हमें सोचने पर मजबूर करता है कि हम क्या जानते हैं और क्या नहीं सेक्शन फाइव गती और अनन्त जो हम जानते हैं उसे फिर से सोचना यह एक ऐसा विशय है जो हमें अपनी धारणाओं पर पुनर्विचार करने के लिए मजबूर करता है Dichotomy Paradox हमें हर चीज पर सवाल उठाने पर मजबूर करता है यह हमें सोचने पर मजबूर करता है कि क्या हम वास्तव में अपने चारों ओर की दुनिया को समझते हैं क्या हम सच-मुच गति को समझते हैं गति की अवधारणा जितनी सरल लगती है उतनी ही जटिल भी है अनंत के बारे में क्या? अनंत की धारणा हमें असीम संभावनाओं की ओर ले जाती है क्या यह सिर्फ एक अवधारणा है या यह वास्तविक दुनिया में मौजूद है यह सवाल हमें ब्रम्हांड की गहराईयों में ले जाता है विरोधा भास हमारी सोच की सीमाओं को उजागर करता है यह हमें दिखाता है कि हमारी समझ कितनी सीमित हो सकती है हम सीमित चरणों के संदर्भ में सोचना पसंद करते हैं यह हमारी सोच को सरल बनाता है हम चीजों को छोटे-छोटे हिस्सों में तोड़ देते हैं यह हमें जटिलताओं को समझने में मदद करता है लेकिन ब्रह्मांड हमेशा उस तरह से काम नहीं करता है यह हमें अपनी सीमाओं से परे सोचने के लिए प्रेरित करता है डाइकोटुमी पैरडॉक्स हमें याद दिलाता है कि अभी भी बहुत कुछ ऐसा है जो हम नहीं जानते हैं यह हमें अनवेशन की ओर प्रेरित करता है यह एक विनम्र करने वाला विचार है लेकिन यह रोमांचक भी है यह हमें नई खोजों के लिए प्रेरित करता है खोज करने और तलाशने के लिए हमेशा कुछ न कुछ होता है यह यात्रा कभी समाप्त नहीं होती सेक्शन 6 असल दुनिया में जेनो का विरोधा भास तीर से लेकर पर्मानुओं तक आप सोच रहे होंगे यह सब तो बहुत दिल्चस्प है लेकिन क्या इसका कोई व्याभारिक अर्थ भी है? हैरानी की बात है, हाँ जेनो के डाइकॉटमी पैरडॉक्स ने भौतिकी और गणित जैसे क्षेत्रों को प्रभावित किया है उदाहरन के लिए कलन में हम असीम रूप से छोटी मात्राओं से निपटने के लिए सीमा के विचार का उपियोग करते हैं यह हमें गती और परिवर्तन जैसी अवधारणाओं को अधिक सटीक तरीके से समझने में मदद करता है यहां तक कि क्वांटम यांत्रीकी के क्षेत्र में भी जहां कर्ण एक साथ कई अवस्थाओं में मौजूद हो सकते हैं जीनों के विरोधा भास ने बहस और सोचने के नए तरीकों को जन्म दिया है सेक्शन सेवन विरोधा भासों की शक्ति अपनी मान्यताओं को चुनौती देना जीनों के डाइकॉटमी पेरेडॉक्स जैसे विरोधा भास सिर्फ दिमागी कसरत से कहीं बढ़कर है वे हमारी समझ की सीमाओं को आगे बढ़ाने के लिए शक्तिशाली उपकरण है वे हमें अपनी मान्यताओं पर सवाल उठाने और दुनिया को नए तरीकों से देखने के लिए मजबूर करते हैं जब हमारा सामना किसी विरोधा भास से होता है तो यह सीखने और बढ़ने का अवसर होता है यह अपने दिमाग का विस्तार करने और उन संभावनाओं पर विचार करने का मौका है जिनकी हमने शायद कभी कल्पना भी नहीं की होगी तो अगली बार जब आपका सामना किसी विरोधा भास से हो तो उससे पीछे न हटें चुनौती को स्विकार करें और देखें कि यह आपको को जब ये इद्दाखार यह आपको कहां ले जाती है सेक्शन एट तर्क से परे जीनो के डाइकॉटमी पैरेडॉक्स की खूबसूर्ती जीनो का डाइकॉटमी पैरेडॉक्स मानव विचार की शक्ती का प्रमान है यह एक अनुसमारक है कि तर्क हमेशा ब्रह्मान की जटिलताओं की व्याख्या नहीं कर सकता है उस अहसास में एक खास तरह की खूबसूर्ती है यह हमें आश्चर्य और संभावना की दुनिया के लिए खोलता है यह हमें अग्यात को स्विकार करने और जवाब खोजते रहने के लिए प्रोथसाहित करता है विरोधा भास हमें यह भी याद दिलाता है कि गती और अनंत जैसी सरल प्रतीत होने वाली अवधारणाओं में भी छिपी हुई गहराई हो सकती है सीखने के लिए हमेशा कुछ न कुछ होता है तलाशने के लिए और समझने के लिए और भी बहुत कुछ होता है सेक्शन 9 रहस्य का उद्गाटन सवालों में जवाब ढूंडना तो जीनो के डाइकॉटोमी पेरेडॉक्स का समाधान क्या है? विरोधा भासों के साथ यही तो बात है जवाब अक्सर सवालों में ही छिपे होते हैं विरोधा भास वास्तव में इस बारे में नहीं है कि हम अपने गंतव्य तक पहुँच सकते हैं या नहीं यह इस बारे में है कि हम गती, अनंत और वास्तविक्ता की प्रकृती के बारे में कैसे सोचते हैं इन सवालों से जूज कर हम अपने और अपने आसपास की दुनिया की गहरी समझ हासिल करते हैं हम अपने ग्यान की सीमाओं की सराहना करना और अग्यात के रहस्य को स्वीकार करना सीखते हैं सेक्शन 10 यात्रा जारी है आप क्या खोजेंगे? जीनो का डाइकॉटमी पैरडॉक्स एक मंजिल नहीं, बलकि एक यात्रा है यह अनवेशन, खोज और आश्चर्य की यात्रा है यह एक ऐसी यात्रा है जिसका कोई अंत नहीं है लेकिन यही तो इसे इतना रोमांचक बनाता है तो सवाल पूछते रहें, तलाश करते रहें और अपने दिमाग को उन अनंत संभावनाओं के लिए खुला रखें जो हमारे चारों ओर है कौन जानता है कि आपकी यात्रा पर कौन सी अद्भुत खोजें आपका इंतजार कर रही है